Hello everyone, welcome to our YouTube channel Everyday Life आज के हमारी रोचोग उप्योगी जानकारी है इस साबुदाना और नायलोन साबुदाना के अंतर के विशाय में ये दोनों ही टैप्योग का यानि कसावा जड़के मांट से बने हैं मगर इसके बनने की प्रक्रिया और उप्योग थोड़ा भिन है तो चलिए शुकरते हैं आज सबसे पहले है ये मध्यम आकार का साबुदाना साबुदाना कारखाने में एक विशेश प्रक्रिया से बनता है इसके लिए टैप्योगा के गीले मांट को गोली का आकार देने के बाद उनको हलका भून कर गरम हवा से सुखा लिया जाता है और इस साबुदाने से कोई भी व्यंजन बनाने से पूर्व आपको इसे पानी में भिगोकर रखना पड़ता है ये देखिए ये जो आपके सामने ये हैं ये हैं भीगेवे साबुदाने भीगने के बाद ये साबुदाना काफी नरम हो जाते हैं ये देखिए और भीगोने का अर्थ यहां ये है कि इसको आपको काफी कम पानी में भीगोना है इसे राजमा या छोले की तरह दुगने ये त्युगने पानी में नहीं भीगोया जाता इस तरह के साबू दाने का उपयोग खिचडी, टिक्की, वड़ा और खीर आधी बनाने में होता है और ये साबू दाना हमेशा इस तरह से सफेद रंग का ही होता है साबू दाने को फलाहार में रखा गया है और इसको वरत के भोजन बनाने के लिए उब्योग में लाया जाता है नवरात्रों में तो ये हर छोटी बड़ी परचून या किराना की दुकान में उबलब्ध है इसके एक किलो का दाम सौ रुपे से शू हो जाता है और आज का दूसरा साबूदाना है ये नायलोन साबूदाना इसके इस तरह के चमकीले और पार्दसी सोरूप की वज़ा से इसको नायलोन साबूदाना भी कहा जाता है इसको भी कारखाने में टैपियोका के गीले मांड की गोलिया बना कर भाब दी जाती है और फिर इसे सुखाया जाता है यानि सरल शब्दों में आप इनको हलका प्रीकुक या पहले से पका हुआ कह सकते हैं और इस तरह के नायलोन साबुदाने का उप्योग तलने के लिए यानि इस तरह से इसको तला जाता है और इसका उप्योग नमकीन में होता है और तलने के बाद ये नायलोन साबुदाना इस तरह से फूला फूला और कुरकुरा हो जाता है और आपने अक्सर इसको व्रत के नमकीन में देखा होगा ये नायलोन साबुदाना भी परचून की दुकान में आसानी से उपलब्ध है जिसके एक किलो का दाम 150 रुपे से शू हो जाता है इस साबुदाना के विशे में अधिक जानकारी के लिए आप हमारा वीडियो टेपियो का पल्स और साइगू पल्स में क्या अंतर है जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया है देख सकते हैं और हम आशा करते हैं हमारी आज की जानकारी इस साबुदाना और नाइलोन साबुदाना के विशे में आपकी एव्रिडे लाइफ में जरूर उप्योगी रहेगी थैंक्स और वाचिंग और कीप इनजॉइंग आर एव्रिडे लाइफ